हम किसी के धर्म के खिलाफ नहीं है। धर्म को तुम बजाओ, अपने घर में रखो, कुछ भी करो, हमें कोई लेना देना नहीं है, मगर तुम इस देश में अंधविश्वास नहीं फैला सकते, नहीं फैला सकते, नहीं फैला सकते।
बागेश्वर नहीं है, भागेश्वर है, नागपुर से भागा हुआ बाबा है और वो संविधान के डर से भागा है। क्यों? क्योंकि उसे पता था संविधान उसको अरेस्ट करवा देता और संविधान की ये पावर थी कि वह अगर नहीं भागता तो वो जेल में होता, इसलिए वो बागेश्वर नहीं भागेश्वर है।
राम रहीम में आपने देखा होगा लाखों महिला जाती थी, लाखों लोग जाते थे, अब कहाँ जेल में। अगर कानून नहीं होता, संविधान नहीं होता, तो ये बाबा कभी जेल में नहीं जाते। संविधान सबसे ऊपर है। ये बाबाओं जो है, बाबा नहीं है, गुरु घंटाल हैं। ऐसे लोगों पर लगाम लगनी चाहिए। बाबा तो एक ही पैदा हुआ इस देश में, बाबा साहब डॉक्टर ambedkar, जिन्होंने सबको बराबर का अधिकार दिया, जिन्होंने सबको आज़ाद करने का फार्मूला संविधान के अंदर दिया है। अगर किसी के चाचा का नाम, किसी के बेटे का नाम, किसी का पत्नी का नाम बता देंगे तो बहुत चमत्कार हो गया क्या? वो चमत्कार नहीं है। तो इसलिए ऐसे लोगों पर लगाम लगनी चाहिए। और जो भीड़ जाती है उनके कथा में जाती है, वो कौन भीड़ है? वो सब बहुजनों की भीड़ है, वो बहुजनों की महिलाएं, और उनके साथ में फिर शोषण करने का काम करते हैं। ये इतिहास रहा है लोगों का, आपने देखा नहीं? आसाराम बापू नाम का आदमी तुमने देखा होगा, लाखों लोग जाते थे सब सभाओं में, लाखों महिला जाती थी। क्या मिला? बलात्कार, और उसके बाद जेलों में है। आसाराम के पास भी सारे बीजेपी के नेता ही जाता करते थे, नरेंद्र मोदी जाते थे, अटल बिहारी वाजपेयी जाते थे, आडवाणी जाते थे, सारे नेता जाते थे।
हम्म
हुआ क्या बाद में? वो जेल में गए।
जेल में है।
ऐसे ही इनके पास में प्रायोजित कर रहे हैं इनको। ये प्रायोजित खेल है सारा, धर्म का धंधा कभी नहीं मंदा। ये बाबा फंडिंग करते हैं पार्टियों को, और हो सकता है कि ये बाबा 2024 में चुनाव लड़े, ऐसा भी हो सकता है
हम्म अहीर के, धोबी के, कुम्हीर के, कहारी के, काछी के कहाँ जा रहा, लेकिन उनको क्या कहेंगे, छोटी भी उम्र का होगा, शर्मा जी कहाँ जा रहे हैं, दुबे जी कहाँ जा रहे हैं, त्रिवेदी जी कहाँ जा रहे हैं, तिवारी जी कहाँ जा रहे हैं, राम राम तिवारी जी, मतलब उनको जो सम्मान प्राप्त है जन्म से, वो जाति के नाम पर वो यहाँ चिपका हुआ है और उस चिपके हुए को ना वो छूटने नहीं देना चाहते हैं, जो सभी पत्रकारों में है, क्योंकि अगर वो सेम जाति के हैं, अगर वो ब्राह्मण जाति के हैं, तो वो जरूर दूसरे को बचाएंगे, चाहे वो अपराधी क्यों ना हो, चाहे वो देश की जनता को अंधकार में क्यों ना झोंक रहा हो, अंधविश्वास में क्यों ना झोंक रहा हो, चाहे वो संविधान के खिलाफ काम क्यों ना कर रहा हो।
जाति के नाम पर। अंधविश्वास एक इतनी बुरी चीज़ है कि आदमी अपना सुसाइड भी कर लेता है। दिल्ली में आपने एक केस देखा होगा कि पूरी फैमिली को अंधविश्वास में उसने ख़त्म कर लिया, फांसी लगा ली थी।
फांसी लगा ली,
तो अंधविश्वास की कोई जगह नहीं है भारत के अंदर। पहली बात, हम जो विरोध कर रहे हैं, हम इनकी जाति का विरोध नहीं कर रहे हैं, हम धर्म का विरोध नहीं, अपने घर में करो ना जो करना है तुम्हें।
बलि दे देते हैं
अगर तुम भारत में निकल कर आओगे और भोले भाले लोगों को अगर अंधविश्वासी बनाने का काम करेंगे, भगवान के नाम पर डर दिखाने का काम करेंगे, तो हम तुम्हारे सामने खड़े होंगे और तुमसे कहेंगे कि संविधान में इसकी कोई जगह नहीं है, क्योंकि संविधान हमें अधिकार देता है और ये हर व्यक्ति का फंडामेंटल राइट्स है और फंडामेंटल ड्यूटी भी है कि ऐसे व्यक्तियों के खिलाफ आवाज़ उठाएं।
कि मेरी बहू को बेटा नहीं हो रहा है और बेटा करने के लिए हम आशीर्वाद लेना है, और आशीर्वाद के नाम पर वो कौन सा आशीर्वाद देते हैं, ये चमत्कारी बाबा जेलों में खुद बता चुके हैं कि वो कौन सा आशीर्वाद देते हैं।
धीरेंद्र शास्त्री हैं, वो सरकार उनको प्रायोजित कर रही है, प्रोपोगंडा चला रही है, उनको बचाने का काम कर रही है। ये साबित हो चुका है कि वो लोगों को अंधविश्वास में डालते हैं, वो झूठा एक डर दिखाकर, अभी पत्रकार को डर दिखा रहे थे कि मैं इलू इलू भी खोल दूंगा अपना, तो वो अनपढ़ ऐसे जो जितने भी कथावाचक हैं उनकी जो जगह है वो जेल है। अगर सही सरकार होती तो उनको अंधविश्वास फैलाने के मामले में जेल में होना चाहिए। नागपुर के अंदर से क्यों भागे आए वो लोग? अगर कोई इस देश में अगर अंधविश्वास फैलाने का काम करेगा तो संविधान क्लियर कट कहता है कि प्रत्येक नागरिक की ड्यूटी है। आर्टिकल 51 ए का सब क्लॉज एच ये बात कहता है कि साइंटिफिक टेम्पर होना चाहिए, साइंस की बात करना चाहिए, तर्क की बात करना चाहिए। वो तर्क की बात नहीं करते हैं।
जो खुद शक्तियों का बड़ा बड़ा महिमा मंडन करता, पचास कैमरे लगा करके कहता कि मैंने नाम बता दिया, मैंने उसके बारे में सारी सूचना ले ली, पिता का नाम, चाचा का नाम बता दिया, भाई का नाम बता दिया, तो वो जब उसके ऊपर एफआईआर, उसके ऊपर कोई हमला करता है, करता है नहीं करता, झूठी जब वो अपनी एफआईआर दर्ज कराने जाता तो किसके पास जाता है? किसी भगवान के पास नहीं जाता, किसी बालाजी मंदिर में नहीं जाता, किसी बाबा, किसी जो उसका भी गुरु है उसके पास नहीं जाता शिकायत करने के मेरे को किसी ने मारने की धमकी दी है। वो किसके पास जाता है? देश के कानून, यानी कि बाबा साहेब डॉक्टर ambedkar के बनाए हुए कानून। जैसे कि अभी एडवोकेट सुजीत सम्राट जी ने कहा कि बाबा एक ही हुआ है इस भारत में, और बाबा कोई नहीं, और तो सारे बाबा गुरु घंटाल हैं ये।
निर्देश जी, उनके पास में नितिन गडकरी जा रहे हैं, फडणवीस जा रहे हैं, मंत्री जा रहे हैं, संतरी जा रहे हैं, आईपीएस जा रहे हैं, आईएएस भी जा रहे हैं। वहां तो संख्या बढ़ती जा रही है अधिकारियों की, बड़े बड़े पढ़े लिखे लोगों की।
देखिए, ये बाबाओं में इतनी भी क्षमता नहीं कि अब मदारी रास्ते में डमरू दिखाता है ना तो भी वो 200-300 लोग इकट्ठे कर लेता है, लेकिन ज़्यादा संख्या बढ़ाने के लिए ही ये लोग इस तरह से नेताओं को बुलाते, लोगों को लगे देखो जी इतना बड़ा नेता जब पैरों में बैठा तो हम क्यों नहीं जा सकते, मतलब एक पब्लिसिटी करने के लिए। लोगों को कई बार दिखाएंगे कि चार इधर से बाउंसर चल रहे हैं, पब्लिक उनका पीछे भाग रही है, रो रही है, आंसू दिखा रही है, कोई उस धर्म को छोड़कर इनकी शरण में जा रहा। ये सारे प्रायोजित लोग होते हैं। ये कभी भी अगर इनमें शक्ति होती, ताकत होती तो नागपुर में क्यों नहीं चली वो शक्ति? और शक्ति ताकत थी तो अपने मारने वाले का नाम क्यों नहीं बता रहे? जब सबका नाम बता सकते हैं तो मारने वाले का नाम क्यों नहीं बता पा रहे?
बिल्कुल।
इसका मतलब कोई शक्ति नहीं है।
शास्त्री ने बाकायदा बोल दिया कि तुम मुझे समर्थन दो, मैं तुम्हें hindu धर्म बचा कर दे दूंगा।
कैसे बचाएंगे hindu धर्म? hindu कोई धर्म ही नहीं होता, पहली बात तो।
हम्म।
hindu धर्म की बात नहीं की उन्होंने, उन्होंने सनातन धर्म की बात करते हैं किसी की।
हम्म।
देखिए, धर्म से यहाँ कोई पंगा नहीं है किसी का, धर्म आदमी की इंडिविजुअल एक प्रॉब्लम है। हम संविधान को बचाने की बात करते हैं, संविधान खतरे में है। जब से बीजेपी आई है संविधान को वो ख़त्म करना चाहते हैं, क्योंकि संविधान सबको आज़ादी देता है। संविधान उस व्यक्ति को भी आज़ादी देता है जो लाइन में सबसे पीछे है। संविधान को पढ़कर लोग अच्छे-अच्छे पदों पर जा रहे हैं।
चाहे ओबीसी है, चाहे एससी है, माइनॉरिटीज है, जो पिचासी परसेंट बहुजन है देश का, वो देश के बड़े बड़े पदों पर जाकर अपना मुकाम हासिल कर रहा है। किसकी वजह से? संविधान की वजह से। तो अब इनको लग रहा है कि कोई भी व्यक्ति हमसे सवाल पूछता है, भाई हमसे सवाल मत पूछो।
हम्म। दुख इस बात का है।
हाँ, तो दुख इस बात का है। सवाल कहाँ से पूछा जाता है? जब आप एजुकेशन लेते हैं, किताब जो संविधान है आपको जो अधिकार देती है, और जब आप पढ़े लिख जाते हैं तो आप इनकी आंखों में आंखें डालकर उनसे सवाल करते हैं। प्रॉब्लम तो यही है कि एक dalit का बच्चा हमारी आंखों में आंखें डालकर हमसे सवाल करता है कि धीरेंद्र शास्त्री तुम ढोंग करते हो, हैं, तुम तो भैया लोगों में अंधविश्वास फैलाने का काम करते हो।
हम्म।
तो प्रॉब्लम तो यही है ना सारी उनको। और उनको कहते हैं कि भैया हमारी रोजी रोटी कहाँ से आएगी? भैया जो जितने लोग जाते हैं सब चढ़ावा चढ़ाते हैं, रोजी रोटी जो एक आदमी कोई काम नहीं करता है, इतने मोटे मोटे पेट हो रहे हैं उनके, कहाँ से खाना खा रहे हैं मेरे भाई? खाना कहाँ से खा रहे हैं?
कोई मजदूरी कर रहे हैं या कोई मजदूरी कर रहे हैं?
कोई मजदूरी तो कर नहीं रहे, इनके पूर्वज भी कोई मजदूरी नहीं करते थे। एक आदमी बेचारा पशुओं की तरह काम करता है, सड़कों को, सड़कों पर झाड़ू लगाता है, नाली साफ करता है, मजदूरी करता है, वो आदमी उसकी मजदूरी को ये लोग छीनने का काम करते हैं। ये अपराधी का काम कर रहे हैं, इनको जेल में होना चाहिए।
देखिए जितने भी पत्रकार नतमस्तक हो रहे हैं वो सब एक ही जाति के हैं, धीरेंद्र शास्त्री की जाति के हैं। मुझे एक भी पत्रकार का नाम बताइए जो जो वास्तव में देश की जनता की बात रखते हो। बहुजन पत्रकार का एक भी पत्रकार का नाम बताइए। शंभू नतमस्तक हुए क्या? नवीन नतमस्तक हुए क्या? क्या क्या कहते हैं नीरज पटेल नतमस्तक हुए क्या? ओम ओमदेव जी नतमस्तक हुए क्या? राहुल नागपाल, मनोज अंतानी, ऐसे सैकड़ों जो लोग देश की जनता की आवाज उठा रहे हैं, जो पीछे खड़े हुए लोग हैं, वास्तव में लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, क्या वो लोग जाकर के खड़े हुए? उसको मेन स्ट्रीम मीडिया क्यों कहते हैं? वो मनु मीडिया है। अब यह मीडिया जैसा कुछ रहा नहीं है। मनु मीडिया ने पूरी तरीके से हाईजैक कर लिया है। उसके अंदर सारे, मुझे बताइए एक भी ब्राह्मण जाति के अलावा एक पत्रकार का मुझे नाम बताइए जो कहता हो कि मैं इस देश के लोकतंत्र को बचाने का काम कर रहा हूं। एक का ही बताइए, या एक का भी ये नाम बताइए कि जो ये कहता हो कि रामचरितमानस में ढोर गवार पशु शूद्र नारी ये ताड़न के अधिकारी जो हैं ये गलत है। किसी एक ने भी कहा है अभी तक? किसी का नहीं आया।
बिल्कुल नहीं कहा।
क्यों? क्योंकि जब वो एक दूसरे के विपक्षी तो रहते हैं राजनीतिक लाभ के लिए, लेकिन जैसे ही पता चलता है कि धर्म पर खतरा है और धर्म से उनका वर्चस्व बना रहता है, क्योंकि आप किसी को कहेंगे अरे चूड़े कहाँ जा रहा है, अरे चमार कहाँ जा रहा है, अरे भंगी कहाँ जा रहा है, ऐसे करके बोलते हैं ना।
आरोप है कि इन्होंने जो है अपना आश्रम बनाने के लिए, मंदिर बनाने के लिए गरीबों की जमीन कब्जा ली, वहाँ तालाब थे सरकारी वो कब्जा लिए, पोखर कब्जा लिए और पुलिस में मामले भी दर्ज हैं और वो जांच भी चल रही है।
तो उसकी जांच निष्पक्ष होनी चाहिए। और यही नहीं, अधिकांश मंदिर देखिए सड़कों पे मिलेंगे, हाईवे के रास्ते तक मोड़ देते हैं, मतलब आम जनता को परेशान करने के लिए, एक पुजारी का पेट पालने के लिए आम जनता को परेशान कर देते हैं, सड़कें हाईवे उनका रास्ता मोड़ देते हैं। तो जितने भी ये बाबाओं के आश्रम हैं, इनमें अधिकांश जमीनें कमजोरों की, गरीबों की हड़पी गई हैं। और इनकी जो ईंटें रखी गई हैं ना, मसाला बनाने वाले, इनकी इमारत खड़ी करने वाले भी, सेवा के नाम से कि सेवा देने जा रहे हैं, गरीबों से मजदूरी कराते हैं, कोई पैसा नहीं देते। ऐसे बहुत सारे लोग हम जानते हैं।
हाँ, सम्राट जी, ये जो वहाँ पे गए थे शास्त्री जी नागपुर में, और वहाँ हिंदुओं का गढ़ माना जाता है, संघ का भी गढ़ है वहाँ पर, लेकिन वहाँ जय भीम के लोग बहुत ज़्यादा रहते हैं, वहाँ से बचकर निकल कर आ गई।
देखिए,
पत्रकार महोदय, आपने जो शास्त्री जी कहा ना, शास्त्री जी, ये जी शब्द बहुत खटकता है हमें।
डिग्री है कोई वो तो वैसे आठवीं फेल है ये,
क्यों, कौन सी डिग्री है वो, कहाँ से हुए, मुंह से पैदा हुए क्या, कहाँ से लिए डिग्री, वहीं से पैदा हुए ना जहाँ से और, और हुए हैं।
कोई शास्त्री वास्त्री की डिग्री नहीं होती है, एक एक उपवर्ग है इनका, लगा लेते हैं, कोई भी लगा लीजिए। देखो, शास्त्री हो, पांडे हो, त्रिवेदी हो, चतुर्वेदी हो, कुछ भी हो, तिवारी हो, ये सब ब्राह्मणों की एक कौम है, उनकी नस्लें हैं ये।
तिवारी, हम्म
तो अब कोई क्या लगा रहा है उससे हमारा कोई ज़्यादा डिबेट नहीं है। हमारा डिबेट ये है कि अगर कोई अगर कोई व्यक्ति अगर अंधविश्वास फैलाएगा
लेकिन ये तो गर्ग हैं, जाति से गर्ग हैं तो।
हम्म
तो गर्भी हो, गर्ग हो, ब्राह्मण हो, क्षत्रिय कोई भी हो, उसका हम खिलाफ करेंगे। क्योंकि देखो, हाँ, कोई भी हो, क्योंकि संविधान किसी भी इंसान को ये आज़ादी नहीं देता है कि वो भोले भाले लोगों को अंधविश्वास में फैला, अंधविश्वास में डाले।
हमारे समाज का क्यों ना हो,
नागपुर में किसी का गढ़ नहीं है कि हिंदुओं का गढ़ है, उनका गढ़ है, गढ़ अरे देश सबका है। अगर एक भी व्यक्ति रहता है किसी भी चीज़ को मानने के लिए, उसका भी भारत है ये।
हम्म
तो भारत लोगों से बना है, धर्मों से नहीं बना है।
धर्मों से नहीं।
यहाँ हजारों धर्म हो सकते हैं, हजारों धर्म की किताब हो सकती है, मगर भारत एक ही किताब से चलता है और वो किताब है भारत का संविधान।
सम्राट जी, आप पेशे से जुड़े हुए हैं जो वकालत का है, ऐसे लोगों के खिलाफ कुछ कार्रवाई हो सकती है क्या?
जी।
कोर्ट कोई स्वतः संज्ञान ले सकता है क्या, जो ठग विद्या कहा जा रहा है इसको आजकल?
लेना चाहिए, कोर्ट को शिव मोटो लेना चाहिए, मगर कोर्ट को और भी बहुत सारे काम है। शिव मोटो लेना चाहिए, पुलिस को शिव मोटो लेना चाहिए, ऐसे लोगों पर लगाम लगनी चाहिए। और ऐसे लोग बहुत जेलों में भी गए, ऐसे नहीं गए, इनके जो गुरु हैं वो सब जेलों में गए हैं। मैं बता रहा ना, जो नाम लिए मैंने आपको, आसाराम बापू, राम रहीम और चिन्मयानंद, जितने लोग हैं इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई तो हुई है। जब अच्छी सरकारें आती हैं तो ऐसे लोग जेलों में जाने का काम करते हैं। और आज जो सरकार है ये इनको प्रोटेक्ट कर रही है, इनको बचाने का काम कर रही है। तो सरकार इनके पीछे लगी हुई है, सरकार इनको बढ़ावा दे रही है, क्योंकि वो भी तो धर्म के नाम पर ही यहाँ पर राजनीति कर रही है। हिंदू मुसलमान के नाम पर, गाय गोबर के नाम पर, पाकिस्तान हिंदुस्तान के नाम पर, लव जिहाद के नाम पर और जमीन जिहाद के नाम, किस किस का जिहाद निकाल देते हैं। तो उनको भी हिंदू मुसलमान चाहिए ना। तो ऐसे लोग उनको सूट करते हैं, उनकी राजनीति को सूट करते हैं। तो बीजेपी का इसमें पूरा पूरा हाथ है देश को अंधविश्वासी बनाने में, देश के नौजवानों को बेरोजगार करने में। जो उन्होंने वादा किया था वो वादा पूरा नहीं करेंगे। मोदी जी ने क्या किया था 2014 में कि 2 करोड़ रोजगार देंगे, कोई याद, याद नहीं दिलाता है।
उस बात कोई याद नहीं दिलाता।
तो 2 करोड़ रोजगार कहाँ चलेंगे, हमारी क्वालिटी एजुकेशन कहाँ चलेगी, हमारी महिलाओं की सुरक्षा कहाँ चलेगी, बताइए। कहीं कोई मुद्दा नहीं है।
मीडिया में क्या मुद्दे हैं? मीडिया में hindu मुसलमान, hindu मुसलमान, hindu मुसलमान, धर्म का मामला। तो ये देश धर्म से चलेगा, hindu मुसलमान से चलेगा, या संविधान को सशक्त करेंगे, संविधान को ताकत देंगे जब चलेगा? ये समझना चाहिए। लोग भूखे हैं देश के अंदर। तेईस करोड़ से बीस करोड़ से तेईस करोड़ का जो आंकड़ा है ग्लोबल हंगर इंडेक्स का, लोग भूखे सोते हैं भारत के अंदर, और तुम भारत को सोने की चिड़िया बनाना चाहते हो। दुनिया की किसी भी यूनिवर्सिटी से कंपेयर नहीं कर सकती हमारी यूनिवर्सिटी, टॉप टेन में भी नहीं है हमारी यूनिवर्सिटी, बताइए।
टॉप टेन में भी नहीं।
और यहाँ पे ग्लोबल जो हैप्पीनेस इंडेक्स है, हम जीरो है उसमें, यहाँ कोई खुश नहीं है, क्योंकि यहाँ पर टेंशन इतनी दे रखी है hindu मुसलमान के नाम पर। भाईचारा कहाँ चला गया, संविधान का न्याय कहाँ चला गया, justice, social, economical, political justice की बात करते हैं, कहाँ है सामाजिक न्याय, कहाँ है आर्थिक न्याय, कहाँ है? मात्र एक परसेंट लोगों पर चालीस परसेंट लोगों की संपदा है, बताइए, कोई कोई न्याय नहीं है।
धार्मिक न्याय नहीं है, कुछ लोग धर्म पर कब्जा है।
तो आप न्याय की जब बात करेंगे, आप अपने अधिकारों की बात करेंगे, तो ऐसे लोग बोलेंगे कि हमारे धर्म के खिलाफ कर रहे हैं।
निर्देश जी, लोग कहते थे कि जो ओबीसी है वो सोया हुआ है, लेकिन दो बड़े नेता हमारे देश में जाग गए हैं, एक तो चंद्रशेखर यादव और स्वामी प्रसाद मौर्य। उन्होंने जो है रामचरित मानस में जो चौपाई दी गई है ना, वो ढोल गवार शूद्र पशु नारी और बहुत सारी जो चीज़ें हैं जो शूद्रों के खिलाफ लिखी गई है, उनका काफ़ी बड़ा विरोध कर दिया और पीछे नहीं हट रहे हैं दोनों नेता।
देखिए, जैसे बच्चा कई बार लेटा होता है, नाटक कर रहा होता है सोने का, तो माँ कहती है सो गया सो गया सो गया, तो बच्चा क्या होता है और सो जाता है, झपकी ले लेता है। तो ये ओबीसी के लिए एक आरएसएस के द्वारा यानी कि प्रायोजित नारा है कि ओबीसी सोया हुआ है, ओबीसी सोया हुआ, ओबीसी सोया हुआ नहीं है। ओबीसी की बहुत सारी जातियां, और देखिए ओबीसी की जातियों में सबसे ज्यादा बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार है, वो लोग इसको मानते हैं। बुद्धिज्म को अगर किसी ने बचाए रखा है भारत में तो ये ओबीसी की कुछ मौर्य शाक्य जातियों ने उसको लाया और प्रचार में लाया। तो ओबीसी सोया हुआ नहीं है, इसका साक्षात प्रमाण आपके सामने है। दो नेता अपने मतलब कुर्सी दाव पर लगाने के लिए तैयार है, कह रहे हैं कि हम कुर्सी दाव पर लगा देंगे, लेकिन अपने बयान से नहीं बदलेंगे। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि इस बयान में जितनी सच्चाई है, इसी सच्चाई से पूरे ओबीसी का शोषण किया गया है, उनकी स्त्रियों का शोषण किया गया है। तो वो सोए हुए नहीं है। अब देखिएगा इसी तरह से कितनी तेजी से संख्या बढ़ेगी। अभी दो हैं, चार हैं, कल दस होंगे, पांच होंगे, इनकी तो हालत खराब होने वाली है अभी, क्योंकि जब नेता बोलते हैं तो पूरी जनता सुनती है और वो लागू होती है। इसीलिए इन्होंने अपने प्रायोजित नेता बाबाओं के चरणों में बिछाते हैं, क्योंकि नेता जब वहां लेटते हैं तो उनके भैया पैर छूते हैं, तो उन्हें बाकी जनता को लगता है जब हमारा नेता ही उनके चरण में जाता है तो वो नेता इसीलिए बना हुआ क्योंकि उनके चरणवंदन करता है, तो आम जनता भी पीछे पीछे भाग लेती है। लेकिन अब जब ओबीसी के कुछ नेताओं ने इस तरह से बयान किए हैं, सच्चाई निकाली है, और, और सच में नहीं पता होगा इनके धर्म ग्रंथ लिखने वालों को कि शूद्र कभी पढ़ जाएंगे, हम पढ़ने का मौका दे देंगे। इन्होंने दिया भी नहीं। ये तो भारतीय संविधान का चमत्कार है, बाबा साहब डॉक्टर ambedkar का चमत्कार है, और इस देश में आए हुए अंग्रेजों का धन्यवाद है कि वो यहाँ आए और इन सवर्णों की व्यवस्था में उन्होंने हस्तक्षेप किया और यहाँ के जो शूद्र थे, dalit थे, स्त्रियां थी, जो दबाए कुछ लगे थे वर्षों सदियों सदियों तक, उनको जो है जीने का सही से अवसर मिल गया। क्योंकि बाईस प्रतिज्ञाएं ऊपर उठ रही थी, बाईस प्रतिज्ञाएं ऊपर उठती तो क्या होता कि आम जनता जानती कि बाबा साहब ambedkar ने, हमारे बाबा साहब ambedkar ने ये कहा है कि ब्रह्मा विष्णु महेश और गौरी गणेश ये पूजने नहीं है, मैं इनको नहीं पूजूंगा। तो इन्होंने सोचा जब ये इतना हाईलाइट हो रहा है मुद्दा और लोग जागरूक हो रहे हैं, जगह जगह इसके लिए कार्यक्रम कर रहे हैं, मतलब एक मंत्री को तो हमने भले ही मतलब डरा लिया, उनकी सरकार ने, उनकी पार्टी ने जो उनको इस्तीफा ले लिया, लेकिन आम जनता निकल पड़ी कि हम भी प्रतिज्ञाएं लेंगे, हम भी कार्यक्रम करेंगे। उसके बाद आपने देखा लखनऊ में हुआ, मेरठ में हुआ, हम लोगों ने मुरादाबाद में किया। तो क्या है, इन्होंने एक नया मतलब माइंड को डिस्कनेक्ट करने के लिए वहां से यहाँ शिफ्ट कर दिया, बागेश्वर धाम पे शिफ्ट किया है।
बाबाओं को ले आए,
हाँ, इनके पास जो ये बाबा है ना, ये डमरू हैं, ये धर्म बचाने के लिए इनको ले आते हैं और ये कहता है सनातनी जागो, सनातनी जागो।
धर्म बचाता है ना इनको हमेशा।
जिस दिन सनातनी जागेंगे, hindu जागेंगे ना, उन हिंदुओं को ये पता चलेगा जागने के बाद कि जिस खाट पे मैं सोया था वो खाट ही बिक गई मेरी, वो खाट ही मतलब सनातन में चली गई और कुछ भी नहीं बचा। तो जिसको ये hindu कहे ना, hindu सोया हुआ, hindu सोया हुआ नहीं है, इस देश में hindu लुटेरा, जिसको एक परिभाषा के नाम से इंगित किया गया है कि वो लुटेरा है, चोर है, और वास्तव में जो खुद को अपने आप को कहते हैं ना हम hindu धर्म बचाएंगे, वो वास्तव में चोर लुटेरे की ही यहाँ पर काम कर रहे हैं, आम जनता को, गरीब जनता को लूट रहे हैं, उनके धन की भगवान को दिखा करके चोरी कर रहे हैं।
चाचा का नाम बता दिया, भतीजे का नाम बता दिया, भैया का नाम बता दिया, सबके इलू इलू बता देता है, सबके कितने लव अफेयर हैं, कितनी महिला मित्र है, सबका नाम बता देता है। अरे उस व्यक्ति को उस आदमी का नाम नहीं पता जो उसको मारना चाहता है। इसका मतलब है कि ये बाबा राजनीतिक बनना चाहता है, ये बाबा चुनाव लड़ना चाहता है, ये बाबा बीजेपी में जाना चाहता है, सीधा समझना चाहिए।
बिल्कुल।
तो ये बाबा नहीं है गुरु घंटाले, ऐसे बाबा पहले ही पार्लियामेंट में कहीं पड़े हुए हैं। तो लोगों को समझना चाहिए, लोगों का अब देखो धर्म का जो चश्मा है ना वो बड़ा गहरा होता है। धर्म का चश्मा लग जाता है ना तो उसको देखें धर्म की अफीम जो है उसका नशा बहुत दिन तक रहता है। तो लोगों जब लुट जाएंगे, पिट जाएंगे तो लोग निकलेंगे, फिर याद करते हैं। तो मेरा कहना यह है कि इन बाबाओं के चक्कर में मत करिए, अपने बच्चों को पढ़ाइए। आप अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, अच्छी एजुकेशन देंगे तो वो इस देश में नाम करेंगे, इस देश में अच्छे अच्छे मुकामों पर बैठेंगे। आप बाबाओं के चक्कर में जाकर, धर्म के चक्कर में जाकर, भगवानों के चक्कर में जाकर अपने कीमती पैसे को वहाँ लुटा के आते हैं, समय को लुटा के आते हैं, और आपके धन की हानि के साथ साथ में आपके दिमाग की हानि होती है।
अब देखिए डिजिटल की बात करें तो वो कहते हैं कि हम तो बहुत पहले ही हमारे पास एक एंटीना था जो मंत्रों के माध्यम से, एंटीने के माध्यम से आ, लोगों की समस्याओं को जान लेता था और उनकी समस्याओं को ख़त्म करता था। आज भी ये दावा कर रहे हैं, यहाँ बाबा ने दावा किया है। तो जितना भी ये काम कर रहे हैं ये विज्ञान के खिलाफ कर रहे हैं और विज्ञान का नाम ले रहे हैं। मानते हैं ना आप, सामने रखा जाता है विज्ञान को, लेकिन उसके पीछे से आम जनता को बताया जाता है कि विज्ञान में पावर नहीं है, देवी देवताओं में पावर है, हम बाबाओं में चमत्कार में पावर है, हम लोगों में पावर है, आप हमारे पास आइए। खुद दुनिया में जब अपना नाम कमाना होता है, आगे बढ़ना होता है, जब दिखाना होता है कि हम आधुनिक रूप से आगे बढ़ गए, भारत किसी से पीछे नहीं है, तब कहते हैं कि हम फाइव जी लाएंगे, तब कहते हैं कि हम टेक्नोलॉजी को आगे लाएंगे, टेक्नोलॉजी आगे बढ़ाएंगे। लेकिन जैसे ही पता चलता है कि टेक्नोलॉजी को अगर सीधे सीधे प्रसारित कर दिया, लोगों को बता दिया कि टेक्नोलॉजी इतनी बड़ी चीज़ है कि आज विदेश में बैठा हुआ व्यक्ति यहाँ अपने बच्चे से बात कर सकता है, तो ये धर्म से नहीं हुआ, ये टेक्नोलॉजी से हुआ। अगर आज हमारा सीटी स्कैन हो सकता है पूरे शरीर का, कहीं कोई बीमारी है तो ये धर्म से नहीं हुआ, ये साइंस से हुआ, साइंस ने किया। आज भ्रूण का पता लग सकता है कि कितनी कंडीशन में बीमार है या सही है या मिच्योर है अनमिच्योर है, ये सारी टेक्नोलॉजी से हुआ, साइंस से हुआ, ना कि किसी धर्म गुरु ने बताया होगा आज तक। तो और, और ये देखिए बेटा बेटी के लिए आशीर्वाद देते हैं, जैसे कि खीर से भी बच्चे लड़का पैदा हुआ, लड़के पैदा नहीं होते, मुंह से बच्चा पैदा करते हैं।
मुझे बच्चा पैदा कर देते।
लेकिन आज मुंह से बच्चा पैदा करना तो एकदम साइंस के एकदम ही खिलाफ है, बिल्कुल बेकार बात है, उससे कुछ नहीं होता है। वो तो उन्होंने ऐसे ही कह दिया और लोगों ने मान लिया। कथाएं चलाने में ये ब्राह्मण जो है ना बहुत तेज हैं, ये कहानियां चला देते हैं और लोग मान लेते हैं। तो जैसे इन्होंने कहा कि बेटा, कि हम लोग आशीर्वाद देते हैं और बेटा पैदा होता है। अरे बेटे के लिए जैसे इन्होंने इतने सारी महिलाओं का शोषण किया बेटे की आड़ में। पहले तो औरतों को ये बताते हैं कि बेटा होना इतना अनिवार्य है कि आपका जन्म जब भी सिद्ध होगा जब आप बेटा पैदा करेंगे। उसी की आड़ में इन्हें पता है जब ये बेटा पैदा करने की जिद में रहेगी तो बाबाओं के यहाँ शोषण करने जाएंगे। ज़्यादातर महिलाएं खुद सासें अपनी बहुओं को लेकर जाती हैं।
कि जो राम रहीम है, देश की अदालतों ने उनको सज़ा दी हुई है।
हम्म।
जब सज़ा दी हुई है उनको, तो अब ये सज़ा इनके ग्रंथ तो दे नहीं सकते।
हम्म। हम्म।
और राम रहीम तलवार से काटें या किसी और से काटें, वो अपराधी हैं, अपराधी रहेंगे। अब कोई उनको बाबा मानने के लिए तैयार नहीं है। दूसरी बात यह है, देखो उनके पास में हर चीज़ का जो वो है जवाब है, वो आशीर्वाद है। आपको डॉक्टर बनना आशीर्वाद ले जाओ, आपको बच्चा पैदा करना आशीर्वाद ले जाओ, आपको लड़का चाहिए आशीर्वाद ले जाओ, आपकी शादी है तो आशीर्वाद ले जाओ, आपको इंजीनियर बनना तो आशीर्वाद ले जाओ, नेता बनना तो आशीर्वाद ले जाओ, सब आशीर्वाद है उनके पास में, सब चमत्कार है।
हम्म। हाथ हिला दिया, नेता बनना है,
हमारे बाबा साहब डॉक्टर ambedkar के पास और संविधान के पास में एक रास्ता है। अगर आपको इंजीनियर बनना है तो पढ़ना पड़ेगा, आपको डॉक्टर बनना है तो एमबीबीएस करना पड़ेगा, आपको अगर देश का प्रधानमंत्री बनना, देश का राष्ट्रपति बनना है उसको मतलब, तो आपको लोकतंत्र के द्वारा आपको उस प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा।
हम्म, गुजरना पड़ेगा।
और आपको अगर कोई शरीर में प्रॉब्लम है तो आपके पास डॉक्टर को जाना पड़ेगा। तो संविधान क्लियर करके बताता है। तो वो कहते हैं कि भाई हमारी दुकान पर डाका डाल रहा है संविधान, इस संविधान को कमजोर करो पहले। अब संविधान की और धर्म की लड़ाई हो रही है, तो हमेशा हमेशा से संविधान जीता है।
आज भी जीतेगा।
आज लड़ाई नहीं है ये, ये लड़ाई उस समय भी हुई थी उन्नीस सौ सैंतालीस से और उन्नीस सौ पचास के बीच में भी हुई थी। इनके पूर्वजों ने कहा था कि जो संविधान है धर्म के नाम पर चलाओ इसको, इनको भगवान के नाम पर चलाओ। तो भगवान उस दिन भी पार्लियामेंट में हारा था, we the people of India के नाम से चला था, और आज भी हारेगा। अंधविश्वास किसी भी समय हो वो हारेगा ही हारेगा। अंधविश्वास की कोई जगह नहीं है भारत के अंदर, अंधविश्वासी लोगों की कोई जगह नहीं है, और जो अंधविश्वास फैला रहे हैं उनकी जेल में जगह है। हम लोग जैसे दीदी निर्देश ने बोला है, पूरे देश में जा जाकर काम कर रही हैं, महिलाओं को जगाने का काम कर रही हैं और इतना बड़े लेवल पर काम कर रही हैं, और हम लोग काम कर रहे हैं, तो हमारा एक ही उद्देश्य है कि हम लोगों को जागरूक बनाएं, हम लोगों को साइंस की तरफ उनका रुझान करें, हम संविधान में जो उनके अधिकार हैं उन अधिकारों को करें। हमारी लड़ाई नहीं है किसी से कि हम लड़ाई करना चाहते हैं, आप काम करना छोड़ दो, ये वाला अंधविश्वास फैलाना छोड़ दो, हम आपके बारे में बात नहीं करेंगे।
बिल्कुल, हमें टाइम ही नहीं इतना।
आप टाइम ही नहीं है, आप अंधविश्वास फैलाओगे तो आपके पीछे लगेंगे, छोड़ेंगे नहीं आपको, कोर्ट कचहरी तक भी आपके पीछे नहीं छोड़ेंगे जब तक आपको जेल में ना पहुंचाएंगे। अंधविश्वास की कोई जगह नहीं है।